दोस्तों आज काफी समय के बाद में वीडियो बना रहा हूं इसलिए क्योंकि मेरे चैनल पर अधिकतर वीडियो वार से रिलेटेड हैं जिसके कारण यूटूब ने मेरे चैनल को एक अलगी लिस्ट में डाल दिया है जिससे मेरा रिवेन्यू विल्कुल जीरो हो गया है इसल दोस्तों आज हम बात करेंगे सोव्य संग के बारे में कि वह कैसे टूटा मेरे नए यूटूब चैनल हिस्टोरी बाब पर तो आईए सुरू से जुरू करते हैं यह की दो महा सकती यूएसे यानि यूनाइटेड इस्टेट अप अमेरिका तो दूसरी और यूएसे साज य सबसे अलग और सबसे आसान और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको यह वीडियो चाहिए या नहीं चलिए अब आगे बढ़ते हैं वर्डवार टू के दोरान यूएसे और यूएसे सार ने मिलकर जर्मनी जापान जैसे देशों के खिलाप करवाई की और जी इसके कराण यूएसे को तो कोई खास फर्क नहीं पड़ा लेकिन भाईया उस समय यूएसे सार की कमान स्टालिन के हातों में थी और इस महासाय ने जो ताना साही की उसके सामने तो हिटलर भी सर्माज जादा जानगरी के लिए एक वीडियो है मेरे पास उसे देखेगा जर लेकिन हम जरा बात शुरू से सुरू करते हैं जब यूएसे सार में कांदोलन शुरू हुआ 1917 में जब वहां की कॉम्मुनिस्ट पार्टियां आपस में लड़ रही थी जिसके बाद 1922 आते यह आंदोलन खत्म हुआ तथा ब्लादी में लेनिन के नेतरत में सोब्या संकी स् तोब्या संग उस समय दुनिया का सबसे बड़ा देश था फिर बड़ा तो आज भी है लेकिन अब उसे रश्या के नाम से जानते हैं और यह रहे वो देश जो उस समय यूएसे सार का अभिन्न हिस्सा थे पहला रशिया जॉर्जिया यूक्रेन मालदोवा वेलारूस अजर ठरवेजानاذ कजाकिस्तान उजवेकिस्तान तुरकमेनिस्तान किर्गिस्तान तजकिस्तान wollatv Glenya history लेकिन इकौनाम需 और foreign policy मासकों में नहें होती थी विक्टन के कारणों की बारे में बात करें तो सबसे बड़ा करण निकल कर आता है अफगानवार का क्योंकि इतना ताकत वर देश अफगानिस्थान में 10 साल तक संगर्ष करता रहा लेकिन आखिर में हार करीब आपिस आया अब इस घटना से हुआ क्या यही कि सारी दुनिया में USSR के प्रती जो डर था वह खत्म हो गया अफगान बार में USSR की काफी बदनामी हुई दूसरा सबसे बड़ा कारण था USSR का कॉम्मिस्ट होना क्योंकि USSR में ज प्रकार के आदिन में हैं जबकि जीओ एक प्राइवेट कंपनी हैं अब आप ये सब्सक्राइब की हलत जो है वो तो आप जानते ही हो इसलिए वहां वी जो बड़ी बड़ी इंडरेस्ट्री थी उनकी हलत बहुत ज्यादा खराब थी जिससे सोब्या संग की एकॉनोमी में उसमें एक बहुत बड़ा बदलाओ किया ये अपनी तीन प्रमुक पॉलिसी लेकर रहा है इनमें प्रमुक थी ग्लासमोस उसकोरेनी और पेरेस्ट्रोई का इन पॉलिसी के तहट अब मेडिया को पूरी आजादी दी गई कि आप कुछ भी लिखिये कुछ भी चापिये सरक सरकार आपको जेल में बंद नहीं करेगी साथ ही जो चुनाओं होंगे उन चुनाओं में एक से ज़्यादा उमिद्वा लड़ सकेंगे फोरेन इन्वेस्टमेंट लाने की भी बहुत सारी कोशिसे की गई लेकिन भाई साब यही वो कारण बने सोब्या संके तूटने के क्य जिसके कराण खाने पीने के साथमों में बहुत बड़ी गिरावर टाई उल्टा लोग ही अपनी सरकार के खिलाप हो गए जिसके बाद अंतिमें 1990 में का अंदोलन का दोड़ चला जिन में इस्ट जर्मनी चेकोसलोवाकिया वालगेरिया रोमानिया देश शामिल थे यह सभी यूएसेसर का हिस्सा तो नहीं थे लेकिन इन सभी देशों में एक भाले की सरकार होती थी जो यूएसेसर के इसारे पर चलती थी इस बार हुए इन्हें अंदोलन में गौर्बचेव ने वहां की सरकारों की मदद करने से इंकार कर दिया जिसका नतिज़ा यह हुआ कि इन कॉमुनिजम का सफाया जर्मनी में भी नवंबर 1990 में बर्रिन की दिवाल को तोड़ दिया गया जिसके बाद 1990 में USSR के वाकी बचे देशों में भी आंदूलन शुरू हो गए वहां पर आम चुनाव भी हुए जिसमें वहां की कॉमुनिजम पार्टियां हार गई और इन लोके से गोर्वचेयों को नजर बंद कर दिया जब वो क्रीमियां पर अपनी चुट्टियां मना रहे थे और अपनी जनता को यह बताया कि गोर्वचे बीमार हैं और अब हम ही सोव्य संके मायबाफ हैं लेकिन अब लोग कहा मनने वाले थे इसलिए मास्कों सहित कई अर्मी का भी सहरा लिया गया लेकिन अधिकतर आर्मियों की टुकडियों ने आन्दुलन में भागने से इनकार कर दिया कि वो अपने ही लोगों पर फाइरिंग नहीं करेंगे जिसके कारण यह अंदुलन दब नहीं सके जिसके बाद 8 दिसंबर 1999 को बेलारूस, वेलावेजा, युक्रेन और रेश्या जिसे बड़े देशों ने एक समझोथा साइन किया जिसके तहट USSR संगठन को निश्क्रिय कर दिया गया पूर एक नया संगठन बनाया गया CIS अब जो बड़े बड़े देश थे वो USSR से बाहर तो हो ही चुके थे इसलिए गोरवाचेव ने 21 दिसंबर को सबी देशों के नेताओं को बुलाया और फार्मली सबी देशों को आजाजी दे दी गई और 25 दिसंबर को गोरवाचेव ने इस्तिफावी दे दिया चता 26 दिसंबर को अफिशियली सोव्या संग पूरी तरीके से तूड़िया दोस्तों USSR और USA की बात करें तो उस समय USSR USA से काफी आगे था मतलब सोव्या संग के तूटने से पहले चाहे वो इस्पेस हो जिसमें पहला उपग्रे USSR नहीं भेजा था इस पूतनिक फर्स्ट चाहे वो पहला नागरिक हो यूरी गागरीन या चाहे वो पहला जानवर हो लाइका चाहे वो हत्यारों की होड़ हो लेकिन इन सभी कारणों से सोव्या संग की एकोनोमी में अच्छा खासा नुकसा नहीं और यही सबसे बड़े कारण बने सोव्या संग के तूटने के हैं दोस्तों मेरा आज का वीडियो भी यहीं खत्म होता है अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक कर दीजेगा अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजेगा बाकि सब्सक्राइब करना तो मेरा हग बनता है यार क्योंकि हमने समय का सही उप्योग किया है जैहिंद वंद प्लीजेए मतरम